Hello everyone, welcome back to the another video of the academic learner. So आज हम आपकी class6 का chapter number 2 होल नंबर, जिसकी हमने इंट्रोडक्शंस ऑलरेडी कंप्लीट कर ली है। अगर आपने वो Video नहीं है देखी है, आई बटन में मैंने लिंक दिया हुआ है, आप जाके पहले चेकआउट कर सकते हैं। आज हम इस Video में आपकी एक्सरसाइज 2.1 कंप्लीट करेंगे। So without wasting a time let's start this video. इस एक्सरसाइज का अब हम देखेंगे थोड़ा सा ओवरव्यू, क्या मतलब कि हमने क्या क्या इंट्रोडक्शन में पढ़ा था या इस एक्सरसाइज में क्या क्या है। सबसे पहले मैं पढ़ाऊंगा आपको कि नेचुरल नंबर्स क्या होते हैं। What is natural number? Natural number a part of a number system including all positive numbers from 1 to infinity. Natural number are also known as counting number because they do not include zero और नेगेटिव नंबर्स। इसका मतलब क्या हुआ बच्चों, नेचुरल नंबर वो नंबर होते हैं जो कि सिंपली काउंटिंग में होते हैं और ये कहाँ से 1 से लेके इन्फिनिटी तक होते हैं और ये एक सारे ही पॉजिटिव नंबर्स होते हैं, इसमें कोई भी नेगेटिव और ज़ीरो इंक्लूडेड नहीं होता है। समझे बच्चों? अब आपको ये नेचुरल नंबर अगर समझ आ गया है कि नेचुरल नंबर्स क्या होता है, तो अब मैं बताता हूँ आपको होल नंबर्स क्या होता है। होल नंबर्स में सारे नेचुरल नंबर्स मतलब 1 से लेके इन्फिनिटी तक, ये इन्फिनिटी का साइन होता है, इन्फिनिटी तक, बट इसके बीच में आएगा एक ज़ीरो। ये होते हैं होल नंबर्स, मतलब 1 तो आएगा ही आएगा, इन्फिनिटी तक तो जाएंगे जाएंगे और इसमें ज़ीरो भी इंक्लूड होगी, तो ये होंगे हमारे होल नंबर। अगर हम ज़ीरो हटा दें तो हमारे जो होंगे 1 से लेके इन्फिनिटी तक वो होंगे हमारे नेचुरल नंबर। अभी इसके बाद नेक्स्ट हमारे पास दो और पॉइंट्स हैं, कौन-कौन से हैं? एक, एक तो है प्रीडिसेसर और एक है सक्सेसर। प्रीडिसेसर क्या होता है? प्रीडिसेसर बच्चों वो होता है the number which come just before a particular number is called predecessor. जैसे मैं आपको एक एग्जांपल देता हूं बच्चों, ये मैंने एग्जांपल लिखी और ये आया 1 और ये है 2, ये है 3। अब 3 से पहले कौन सा प्रीडिसेसर हुआ? ये 2। 2 से पहले कौन सा प्रीडिसेसर हुआ? ये 1। तो ये होते हैं हमारे प्रीडिसेसर, मतलब जो कि एक पर्टिकुलर नंबर पहले आता है उसे हम कहते हैं प्रीडिसेसर। सक्सेसर क्या होता है? सक्सेसर भी सेम होता है, जो भी इमीडिएटली आफ्टर आए एक पर्टिकुलर नंबर के बाद। जैसे मैं आपकी एक, एक एग्जांपल यहाँ पे दूं तो 1 के बाद तुरंत ही क्या आता है? 2। 2 के बाद तुरंत ही क्या आता है? इसकी तरफ हम राइट साइड जाएंगे अगर हमने सक्सेसर देखना है तो ये होता है हमारा सक्सेसर, जो हम साथ के साथ ही नंबर आते जाते हैं राइट साइड में। अगर हमने प्रीडिसेसर देखना है तो हम जाएंगे लेफ्ट की तरफ कि उससे पहले क्या आता है और उसके बाद क्या आता है, उसे हम कहते हैं प्रीडिसेसर एंड सक्सेसर। तो ये हमने ओवरव्यू देख लिया इस चैप्टर का 2.1 का। अब हम चलते हैं हमारे क्वेश्चन आंसर करते हैं। तो <clears throat> सब तो पहले अपने को क्वेश्चन है दोस्तों, what is the next 3 natural number. बेटा ये नेचुरल नंबर है जो कि कौन से थे? 1 से लेके कहां तक? इनफाइनाइट तक, ठीक है। तो इसमें 0 जो है वो इंक्लूड नहीं होता है, ठीक है। इन्होंने क्या कहा है कि 3 ने-, ऐसे नेचुरल नंबर बताइए जो इसके बाद आएंगे। इसके बाद मतलब एक तो ये खुद है, ये नेचुरल नंबर है, क्योंकि मैंने कहा था इन्फिनिटी का मतलब होता है कि जहां तक हमें काउंटिंग आती भी नहीं वहां तक ही। अब हम नेचुरल नंबर कैसे निकालेंगे? इसके बाद वाला नंबर क्या होगा बच्चों? इसके बाद वाला नंबर हमारे पास बच्चों क्या होगा? एक तो होगा इलेवन थाउजेंड, और इसके बाद कौन सा होगा? इलेवन थाउजेंड वन, और इसके बाद कौन सा होगा? इलेवन थाउजेंड टू। तो ये हो गए हमारे तीन नेचुरल नंबर्स। ठीक है, कोई प्रॉब्लम आई? नहीं आई, आपको समझ आ गया नेचुरल नंबर। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर टू पे। इसमें कहा है हमें थ्री होल नंबर्स। अब होल नंबर्स और नेचुरल नंबर में इसीलिए मैंने यहाँ पे येलो हाईलाइटर आपको करके बताया कि ये होल नंबर है और ऊपर नेचुरल नंबर था। तो हमने यहाँ तो बताने थे आफ्टर की, मतलब बाद में, यहाँ बताने हमने पहले कि कौन से कितने नंबर से पहले ये कितने होल नंबर इससे पहले आएंगे। ठीक है, तो हम क्या करेंगे, one zero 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 one. Whole number कौन से नंबर्स होते हैं बच्चों? वो नंबर जो ज़ीरो से स्टार्ट होते हैं, वन भी आता है, टू भी आता है, और कहाँ तक आते हैं? ये इनफाइनाइट तक आते हैं। इसमें भी सिर्फ पॉजिटिव नंबर्स ही आते हैं। तो इससे हमने पहले वाले ढूंढने, पहले वाले कौन कौन से आएंगे? एक तो टेन थाउजेंड आ जाएगा, और कौन सा आएगा? और आ जाएगा नाइन आ जाएगा, और इससे पहले कौन सा आएगा? नाइन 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 एंड एट। यही हुए सारे हमारे होल नंबर्स जो कि टेन थाउजेंड वन से पहले आते हैं। इन्होंने पहले कहा तो हमने पहले निकाला, अगर ये बाद में कहेंगे आफ्टर यहाँ पे लिख देते हैं, यहाँ पे अगर आफ्टर लिख देते हैं तो हम निकाल सकते हैं वन ज़ीरो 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 टू, और इसके बाद लिखा सकते हैं वन ज़ीरो ज़ीरो थ्री, यहाँ निकाल सकते हैं वन ज़ीरो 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 फोर। तो ये हमारा नंबर हो सकते थे अगर ये आफ्टर लिखते तो। तो चलिए अब हम बढ़ते हैं हमारे थर्ड क्वेश्चन पे। थर्ड क्वेश्चन पे हमें कहा गया है कौन सा नंबर है जो सबसे छोटा होल नंबर होगा। सबसे छोटा कौन सा होल नंबर होता है? ये होता है जीरो से स्टार्ट, जीरो वन टू एंड कहाँ तक जाता है? इनफाइनाइट तक। तो सबसे छोटा होल नंबर कौन सा हुआ? छोटा होल नंबर हुआ ना जीरो। तो यहाँ पे हम आंसर लिख दें जीरो। समझ आई? ये होल नंबर था, नेचुरल नंबर नहीं पूछा। अगर यहाँ पे मान लीजिए नेचुरल नंबर लिखा है तो सबसे छोटा कौन सा आंसर होगा? तो सबसे छोटा नंबर कौन सा होगा? तो आंसर होगा हमारा वन। मैं आपके सारे डाउट क्लियर कर रहा हूँ, ठीक है। हमारा आंसर तो यही है क्योंकि क्वेश्चन हमें होल नंबर का दिया, मैंने नेचुरल नंबर का भी बता दिया। अगर छोटा नेचुरल नंबर होगा तो हमारा आंसर आएगा वन। अब हम चलते हैं हमारे फोर्थ क्वेश्चन पे। फोर्थ क्वेश्चन पे हमें कहा गया है how many whole numbers are there between thirty two to fifty three तक। इसके बीच में कितने होल नंबर है? होल नंबर तो सारे होल नंबर्स होते हैं, तो हम यहाँ पे आंसर लिखना स्टार्ट करते हैं डायरेक्ट। थर्टी थ्री होल नंबर है, thirty four, thirty five, thirty six, thirty seven, thirty eight, thirty nine, forty, forty one, forty two, forty three, forty four, forty five, forty six, forty seven, forty eight, forty nine, fifty, fifty one, fifty two. तो ये हमारे सारे नेचुरल नंबर होल नंबर्स हो गए। हो गए बच्चों, ये सारे हमारे हो गए होल नंबर्स।
क्योंकि उन्होंने होल नंबर्स ही पूछा था। ठीक है, तो हमने बता दिए। तो यहाँ पे हमारे क्वेश्चन नंबर फोर कंप्लीट हुए। तो चलिए अब हम पढ़ते हैं हमने फिफ्थ क्वेश्चन पे। फिफ्थ क्वेश्चन में हमें क्या कहा गया है बच्चों? फिफ्थ क्वेश्चन में हमें कहा है कि हमने सक्सेसर ढूंढना है। सक्सेसर क्या होता है? सक्सेसर वो होता है जो आफ्टर आए। बस ये निशानी लगाना। अब मैं आपको एक तरीका बताऊंगा कि आप कैसे सक्सेसर को याद रखें कि आफ्टर होगा, प्रीडिसेसर होगा तो वो होगा बिफोर, मतलब पीछे जाना है। यहाँ पे एक लेफ्ट भी लिख लीजिए और यहाँ पे प्रीवियस भी लिख लीजिए। ये कुछ हिंट्स हैं ताकि आपको याद रहे। यहाँ पे आप राइट लिख लीजिए, ठीक है। अब ये मैंने क्यों लिखा है, ये पॉइंट ये है ताकि आपको याद रहे कि अगर सक्सेस करना है तो हमें आफ्टर मतलब बाद वाला देखना है, राइट मतलब हमने आगे देखना है। सक्सेस, अगर हमने ज़िंदगी में सक्सेस होना है तो कहाँ आगे जाना है या पीछे जाना है? आगे जाना ना ऑब्वियसली, तो ये हमारा सक्सेसर हुआ। प्रीडिसेसर क्या है? बिफोर मतलब पीछे वाला देखना है, लेफ्ट मतलब पीछे जाना है, पीछे देखना है, प्रीवियस मतलब पिछला, तो पिछला, तो हमने पिछला नंबर देखना है। तो हमने यहाँ पे कुछ नहीं करना, बस सक्सेसर का अगला नंबर बताना है, प्रीडिसेसर में पिछला नंबर बताना है। तो इतने बड़े नंबर हैं, हम ऐसे तो नहीं बता सकते कि इसका नंबर क्या है। वैसे तो पीछे वाले नंबर ज़्यादा वन है, वन है तो टू कर देंगे, यहाँ पे वन नाइन नाइन है तो यहाँ पे टू हंड्रेड कर देंगे, यहाँ पे नाइन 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 है तो ये कितना करेंगे, यहाँ तो हम कंफ्यूज होंगे सब में एक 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 जोड़ ऐसे जोड़ेंगे नहीं, तो फिर ये भी देखो ये भी बहुत बड़ा है, इसको भी कैसे जोड़ें। तो हमें बुक वालों ने सिंपल एक ट्रिक बता दी है, तो हम वो ट्रिक फॉलो करते हैं। ये हमने लिख लिया, सेम नंबर वही लिखूंगा जो ऊपर लिखा हुआ है, ठीक है। हमने कुछ नहीं करना, सक्सेसर में है तो हमने प्लस वन करना है, यहाँ पे ये लिख लीजिए प्लस वन करना है, ठीक है। तो आंसर क्या आएगा, two four four zero seven zero two, बस ये हमारा आंसर हुआ। वैसे ही सेम ये one zero zero one nine nine में हमने प्लस करना है, वन प्लस कर दिया तो यहाँ पे हमारा आंसर कितना आया, one zero zero two hundred. इसमें वन प्लस करोगे तो हमारा टू हंड्रेड आ जाएगा, ठीक है। इसमें कितना आएगा, वन ज़ीरो नाइन नाइन। अब देखो ये थोड़ा सा ऐसा लगता है कि आंसर कैसे आएगा, तो हमने इसमें वन प्लस किया तो जीरो आ गया, ठीक है। अगर इसमें किया तो जीरो आ गया, तो हमारा आंसर आएगा one one zero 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 zero. यहाँ पे हमारे पास आ गई फाइव ज़ीरोस, ठीक है। तो ये हमारा इसका आंसर हो गया। और उसके बाद हम करेंगे ये वाला लास्ट वाला three four five six seven zero, इसमें क्या करना है, plus one is equal to two three two three four five six seven one, क्योंकि जीरो को अगर प्लस वन करेंगे तो हमारा वन ही आएगा। समझ आई? चलें अब हम चलते हैं हमारे प्रीडिसेसर में। प्रीडिसेसर में हमने क्या करना है, प्रीडिसेसर में हमने जो भी करना है हमने सिर्फ माइनस वन करना है बच्चों, और कुछ भी नहीं करना है। अगर ये छोटा नंबर है, छोटा नंबर तो हमें वैसे ही पता चल जाता है, 94 में से अगर वन माइनस किए इसका पिछला नंबर तो 93 ही आएगा। बट इसमें से हमने क्या करेंगे ये देखते हैं। वन ये है टेन थाउजेंड, टेन थाउजेंड में अगर वन माइनस किया तो कितना आएगा बच्चों? तब आएगा nine thousand nine hundred ninety nine, ये हमारा आंसर आएगा। समझ आई? तो सेम यही है, इसमें हमने वन माइनस किया तो हमारा आंसर कितना आएगा? Two zero eight zero and eight nine, क्योंकि नाइन्टी से पहले क्या आता है? एटी नाइन। उसके बाद ये इसमें से वन माइनस किया, ये वन है, ट्वेंटी वन है, तो ट्वेंटी वन में से वन माइनस किया तो कितना आंसर आएगा? Seven six five four three two zero. तो ये हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्स भी यहीं पे कंप्लीट हो गया, उसका पार्ट नंबर डी कंप्लीट हो गया। ठीक है, अगर कहीं भी कोई भी दिक्कत आए तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताना बच्चों, मैं आपके सारे कमेंट का रिप्लाई ज़रूर ज़रूर करूँगा। ठीक है, अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, question number seven. In each of the following, in each of the following pairs of numbers state which whole number is on the left of the other side और the other number on the number line. Also write them with the appropriate sign, ये और ये बिटवीन देम। हमने कुछ नहीं करना है बच्चों, ये नंबर लाइन एक बार भूल जाओ, नंबर लाइन के बारे में बाद में बताऊंगा कि क्या है और किसके बारे में है। ये हमारे एक्सरसाइज, अ, टू पॉइंट टू में आएगा नंबर लाइन के बारे में। तो सबसे पहले हमने ये बताना है कि कौन सा होल नंबर दूसरे नंबर की लेफ्ट साइड है। होल नंबर मैंने बच्चों आपको क्या बताया था, जीरो से लेके इनफाइनाइट तक नंबर होते हैं, यही होते हैं होल नंबर्स। तो सारे ही होल नंबर्स ही होंगे बच्चों। हमने बस ये करना है, हमने सिर्फ साइन देना है कि कौन सा बड़ा है कौन सा छोटा है। अब अब, अब मैं जैसे ये लिखता हूँ, जैसे है फाइव हंड्रेड थर्टी, ठीक है, और है फाइव हंड्रेड थ्री। अब ये भी होल नंबर है और ये भी होल नंबर है, बस हमने ये बताना है कि कौन सा नंबर बड़ा है, तो हम साइन दे देंगे ये वाला। ये इस साइन का मतलब और इस साइन का मतलब क्या होता है बच्चों, ये सुन लो। जिसकी तरफ ये मुंह खुला होगा, मतलब ये मुंह खुला है, वो होगा बड़ा, मतलब लार्ज। जिसकी तरफ ये चुंज होगी, ये चुंज होगी और ये मुंह दूसरों की, दूसरे की तरफ होगा, तो ये होगा लार्जर है, ये बड़ा है और ये छोटा है, ठीक है। तो ये इसका आंसर आया। तो है तो दोनों ही होल नंबर, तो हमने, उन्होंने कहा था कौन सा नंबर ऐसा है जो उसके दूसरे नंबर के लेफ्ट में है, तो दोनों ही लेफ्ट में है। तो फाइव हंड्रेड थर्टी ये जो लेफ्ट में है, ये तो इसके लेफ्ट में है, तो ये होल नंबर है और ये भी होल नंबर है, ठीक है। नेक्स्ट पार्ट में हमारे पास थर्ड है, तो थ्री सेवेंटी और थ्री जीरो सेवन, इसमें भी सेम है, यही बड़ा है और ये लेफ्ट में भी है, तो ये होल नंबर है और ये भी होल नंबर है। जैसे ये है nine, uh, ninety eight thousand seven hundred sixty five और five fifty six thousand seven hundred eighty nine. तो अब इस, इसमें से बड़ा कौन सा है? ऑब्वियसली यही बड़ा है, तो इसकी तरफ ये साइन आ गया, ये भी होल नंबर है और ये भी होल नंबर है।
ये जो लास्ट वाला है ये देख लीजिए, nine eight three zero four one five और दूसरी तरफ है one zero zero two three zero zero one. Obviously ये नंबर बड़ा है, तो देख ला आपने, आपने देखा ये उसकी तरफ गया जो ये बड़ा नंबर है, है तो ये भी होल नंबर और ये भी होल नंबर। तो हमने सिर्फ इसका मुंह दिखाई करवानी थी कि कौन सा नंबर बड़ा है और कौन सा नंबर छोटा है। तो यहीं पे हमारा क्वेश्चन नंबर सेवन का पार्ट नंबर डी भी खत्म होता है। आई होप आपको बहुत आसान से ये, आ, समझ आ रहा होगा सारा कुछ। अब हम चलते हैं हमारे नेक्स्ट एंड लास्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर है हमारे पास कौन सा, एट क्वेश्चन है हमारे, एट्थ क्वेश्चन है हमारे पास। एट्थ क्वेश्चन में हमारे पास कुछ नहीं है, बस हमने ट्रू फॉल्स लगाने हैं और बताना है कि क्यों ये ट्रू है और क्यों ये फॉल्स। समझ आई? पहले मैं ये रेज करता हूँ, नहीं तो आपको ये डिस्टर्ब करेगा, आप उसकी तरफ मत देखना, आप ये, ये आंसर बताना मुझे क्या आंसर आएगा, ठीक है। ज़ीरो क्या नेचुरल नंबर में आता है, और अगर आता है तो क्या वो छोटा नंबर है? नेचुरल नंबर कौन से होते हैं बच्चों? नेचुरल नंबर वो होते हैं जो वन से स्टार्ट होते हैं, वन से लेके इनफाइनाइट तक होते हैं। तो इसका आंसर क्या आएगा? इसका आंसर आएगा नो। क्यों नो? क्योंकि ज़ीरो, क्योंकि ज़ीरो तो नेचुरल नंबर है ही नहीं, तो इस पहले का आंसर ही नो आ गया। चलो नेक्स्ट पे चलते हैं। क्या four hundred, four hundred predecessor है थ्री नाइन नाइन का? प्रीडिसेसर का बच्चों मतलब क्या था? प्रीडिसेसर का मतलब मैंने बताया था प्रीवियस, पूरा पिछला, पिछला, तो इसमें क्या करना था? माइनस वन। तो इसका आंसर क्या आएगा बच्चों? अगर थ्री नाइन्टी नाइन में से माइनस वन करेंगे, माइनस वन करेंगे तो हमारा आंसर तो आई थिंक सो थ्री नाइन्टी एट नहीं आएगा। तो ये भी नो आया, क्योंकि थ्री नाइन्टी नाइन का प्रीडिसेसर तो थ्री नाइन्टी एट होता है, इन्होंने कहा है फोर हंड्रेड, तो हमारा आंसर आएगा नो। तो is the smallest whole, whole number? हाँ, होल नंबर की स्टार्टिंग कहाँ से होती है? जीरो से, zero one two three and infinite, तो इसका आंसर आएगा। चले, सक्सेसर में क्या था? प्लस वन करना था, आगे देखना था, तो फिफ्टी नाइन, अ, फाइव हंड्रेड नाइन्टी नाइन के बाद सिक्स हंड्रेड आता है, नहीं आता। फाइव नाइन्टी नाइन के बाद अगर हम प्लस वन करें तो हमारा आंसर तो सिक्स हंड्रेड आता है। अगले पार्ट पे अब हम देखते हैं क्या सारे नेचुरल नंबर होल नंबर्स होते हैं। हाँ, क्यों? क्यों बच्चों? क्योंकि अगर वन टू से लेके और इनफाइनाइट तक ये सारे नेचुरल नंबर हैं, तो हमने होल नंबर की डेफिनेशन में देखा था कि नेचुरल नंबर्स इंक्लूडेड होते हैं इसमें, किसमें इंक्लूडेड होते हैं? होल नंबर्स में होते हैं, नहीं होते? तो इसका आंसर आएगा यस। अब क्या सारे होल नंबर नेचुरल नंबर होते हैं? नहीं। क्यों? क्यों नहीं होते? क्योंकि होल नंबर में ज़ीरो आती है और नेचुरल नंबर में नहीं आती है, नेचुरल नंबर में नहीं आती है, तो इसका आंसर होगा नो। समझ आई? नेक्स्ट चलते हैं। Predecessor of two digit number is never be a single digit number, ये इसका आंसर भी नो है। मैं आपको बता देता हूँ क्यों। अगर हम, इन्होंने कहा है कि अगर जैसे मान लीजिए टेन, ये टू डिजिट नंबर होता है, ठीक है, ये टू डिजिट नंबर है।
अगर हम इसमें प्रीडिसेसर देखें, प्रीडिसेसर मतलब टेन में से अगर वन माइनस करें तो हमारा आंसर आता है नाइन। तो ये होता है single number, single digit number, ये है सिंगल डिजिट। तो इन्होंने कहा है कि क्या कभी भी अगर टू डिजिट नंबर में प्रीडिसेसर लेंगे तो क्या कभी सिंगल नंबर नहीं आएगा? नहीं, ये तो आ रहा है, टेन में से अगर नाइन माइनस कर रहे हैं तो सिंगल डिजिट तो आ रहा है, तो इसका इसीलिए आंसर इसका नो है। ठीक है बच्चों, चलिए one is the smallest whole number, whole number की स्टार्टिंग ही जीरो से होती है, तो ये आएगा no, zero is the smallest number, smallest whole number. ठीक है, ये याद रखना बस, होल नंबर और नेचुरल नंबर कहीं कंफ्यूज मत हो जाना, इसलिए बार बार बता रहा हूँ। Natural number one has a no predecessor, natural number में कोई भी, अ, प्रीडिसेसर होगा नहीं होगा, नहीं होगा, सही है, ये आंसर सही है, इसका आंसर आएगा यस, क्योंकि वन ही स्मॉलेस्ट होता है, पहली बात तो, सॉरी। और अगर हम प्रीडिसेसर करें वन माइनस वन तो आंसर आता है ज़ीरो, ज़ीरो तो होता ही नहीं है नेचुरल नंबर में, तो इसका आंसर आएगा यस। क्या होल नंबर में वन के प्रीडिसेसर होगा नहीं होगा? होता है, क्यों? क्योंकि ज़ीरो होता है स्मॉलेस्ट नंबर। ये याद रखना बच्चों, ये स्मॉलेस्ट स्मॉलेस्ट इसीलिए कह रहा हूँ क्योंकि ये नेचुरल नंबर है और ये होल नंबर है। अगर हम इसमें प्रीडिसेसर में करते हैं वन माइनस वन तो हमारा आंसर आता है ज़ीरो, तो ज़ीरो तो इंक्लूडेड होता है, तो इसलिए आंसर इसका नो आया। क्यों? इन्होंने कहा है क्या नहीं होता है, बट नहीं होता है। तो अब मुझे ये बताइए होल नंबर में तेरह क्या इलेवन और ट्वेल्व के बीच में लाई करता है? ये तो नॉनसेंस वाला क्वेश्चन है, काउंटिंग आती है तो नहीं, क्योंकि इलेवन के बीच में तो खुद ट्वेल्व आता है और ट्वेल्व के बाद थर्टीन आता है, तो इसका आंसर आएगा the whole number zero has no predecessor. Whole number में प्रीडिसेसर का जो होगा, इसका प्रीडिसेसर क्या होगा? इसका आंसर तो पहले नो आएगा। क्यों? क्योंकि होल नंबर में मैंने आपको स्टार्टिंग में कहा था होल नंबर, ठीक है, the success, the successor of two digit number is always a two digit number. क्या हमेशा अगर 99 में हमेशा अगर हम सक्सेसर लगाना चाहें तो क्या वो हमेशा ऑलवेज दो डिजिट ही आएगा? बट ये तो थ्री, थ्री डिजिट आ गया, तो इसका आंसर भी क्या नो आंसर आएगा, नो। हमेशा ज़ीरो, हमेशा दो नहीं आएगा, थ्री भी आ सकता है। तो ये हमारे सारे आंसर हो गए। 2.1 कंप्लीट होती है बच्चों, 8 के 8 क्वेश्चन मैंने आपको इस वीडियो में करा दिए। बहुत मेहनत करके मैं बनाता हूँ बट फिर भी इतना रिस्पॉन्स अच्छा नहीं आ रहा है। सो प्लीज़ मुझे बताइए अगर मेरी कोई कमी है, कहाँ पे मेरी कमी है, तो मैं आपकी कमी वो पक्का फुलफिल करने की ट्राई करूँगा। अब हम मिलते हैं हमारे नेक्स्ट एक्सरसाइज में, तब तक के लिए good bye, take care. And अगर आप इस channel पर नए हैं तो Subscribe कर दो एंड लाइक कर दो और दोस्तों के साथ शेयर।